अब हावी सुरक्षा घेरे में ले लिया गया है कोई भी किसी प्रकार का आवंचित हरकत न करे वियाईपी का काफिला वेन्यू तक पहुँच रहा है आप देख रहे हैं सुरक्षित लौव कवच में वियाईपी का काफिला वेन्यू पर पहुँच चुका है वेन्यू पर पहुचने को पराद PSO के इसारे पर मुख्य सुरक्षा प्रभारी मेन कार से उतरते हैं यह अलाइटिंग पॉइंट है सुरक्षा का इतिहास इस बात का गवा है कि अलाइटिंग पॉइंट पर कई असासिनेशन अटेंट हो चुके हैं एलाइटिंग पॉइंट पर हाई राइस बिल्डिंग से सफल स्नाइपर अटाइक किया जा सकता है इस लिहाज से एलाइटिंग पॉइंट पर सुरक्षा का महत्तोव बढ़ जाता है मुख्य सुरक्षा प्रभारी स्वयम परिसितियों का जाएजा लेकर व्याइपी को एलाइटिंग पॉइंट पर उतारते हैं गारियों की रिमाशलिंग की जाएगी पुन्त चाक चौबन सुरक्षा व्यवस्ता और ओल राउंड डिफेंस का बेहतुरी इन प्रदर्शन आपके समक्ष आप देख सकते हैं पी एसो के द्वारा व्याइपी को 360 डिग्री का मानो का वक्ष प्रदान किया गया है इसी सुरक्षा गेरे में पी एसो व्याइपी को मुख्य मंच पर लेकर जाते हैं और व्याइपी के द्वारा उपस्तिस जनसमू का अभिवादन किया जा रहा है अब अब दो आप दो और यह प्रदान किया आप देख रहे हैं और अन्तिम पीएसो ने भी कार्केट को हैरत यह इस तरीके से के द्वारा जॉइंग कर लिया गया है और विए पिकार के बड़ा धबाकास सेफ हाउस की तरफ बढ़ते हुए आईडी द्वारा कार के तुन इशार बनाने की कोशिश की गई लेकिन गाड़िया आप कंटिगेंसी रूट पर पीछे की तरफ बढ़ती हुई अभी आप सब्सक्राइब कर रहे हैं और भी अधिक होती है का पीछा कर रही गाड़ियों को देख कर रहे हैं रूट पर तैना सिसे को दी जा चुकी है कर देख रहे हैं और अभी आप देख रहे हैं गाड़ी को ब्लॉक किया जा चुका है और आपके सामने हैरत तंगेज तथा गुस्मन को चकित कर देने वाला जबर दस्त आगहात इसे पहले की कार में मौजूद संदिक व्यक्ति परिस्थिपी को समझभाते क्यो आटिटीन ने बिजली की गति से हमला करके बिना समय गवाए दुश्मन को काभू में करने का सफल प्रयास दिया व्याइपी सुरक्षका मूल से धांत है व्याइपी को खंदर से दूब दे जाना